वेलकाम आई डियर स्टूडेंट्स बहुंस स्वागत है तो आड़ा मेरे चैनल लेट्स लान वेद इजी ट्रिक्स ते बेटे आज आपा तो आड़ा क्लास नाइन्थ दा जो मौडल टैस्ट वेपर चाल रहा सी बोड वल्लों पे ज्या होया ओधे आपा पार्ट थ्री ते आ वीडियो दे विच एड़े कोश्चन्स ने ओ है गया सारे सिक्स मार्क्स दे त्या अनल देखना बच्चे जेड़ा हैगा फॉर्टीन्थ कोश्चन ओधे विच आपा जांच करनी है वेरिफाई करना है कि दोन्नों पार्ट जेड़े ने एक्वल ने तो एन अधा सब तो ब ब्रेकेट्स खोल याँ जी मैं होन एक्स दे नाल पहल ना अईसस्तारी ब्रेकेट नों मल्टिप्लाई करना है जी मैं आप जार्णल्ली ब्रेक्टां खोल दें ओ फिक्या है इन् Foundation सिर्फ Every सौकी तरा ही आप ङन्सीं अपाहे ब्रेक्टांनों खोलना है मल्टिप्लाई करन एकस दी क्यूब मैं चेंज करां कर लर प्रस एकस स्केयर वाई क्योंकि जोद आपा एकस नूँ एकस वाई नाल मल्टिप्लाई करांगे तो एदी पावर वन तो एदी पावर वन हो गया एकस स्केयर नाला गया वाई एकस वाई स्केयर जोद आपा एकस नूँ वाई स्केयर ना मल्टिप्लाई करांगे अगले वाले चत्यां देना है माईनस ना मल्टिप्लाई कर रहें आपा ठीक है ता माईनस दा वाई एकस स्केयर तो इनू थोड़ा ओपोसिट लिखो एकस स्केयर वाई लिखो मतलब एकस आमनों पहला रखो ता कि अपनों बाचों केलकुलेशन करण देवीच स्वांबलम देखो गया वाई नुं एक्सला Ben नुम होग्या होगो देखोनाना विछ केदसल हो रहे हैं अख केदसलि provides और ostat Connect दो टाम्स ने x3-y3 ठीक है एकस दिकात तिन माइनस वाई दिकात तिन ते एही की है बेटा अपनी लेफ्ट हैंड साइड यह थे आपा एंड ते लिख दांगे कि आसी जांच कर लिती हैंस वेलिफाइड ठीक है जांच सही है सोखही समसी है ता देखो छे नमबर दा किना करना है फिर आगया है दा जांवाला कोशन ओदे विच आइडेंटिटी बनाओ नहीं आपा ठीक है ता अपनु एद्धा एक रकम दित्ती होई है एक मिंड में लिख लमा हाजी एदे अपने गुन खंडी करन मतलब फैक्ट्राइजेशन करनी है ता पहचानन दा तरीका बे या फिर है एक्यूब माइनस बी क्यूब एक्यूब प्लस बी क्यूब एना दे विच्चों कोश बनूँगा ता एता हो नी सकते क्योंकि एदर ब्रैकता नहीं है ठीक है ता एना विच्चों ही यह कोई ना कोई फॉर्मूला बनेगा ता अपनु की में सोच चना है बेटा चिना दे ऊपर क्यूब बंद दिया है पहला देखो की दी क्यूब ने की दी काण ने हो चौंठ ए क्यूब यह नु~~ चार एधी होल क्योंकि 4A इंटु 4A इंटु 4A यान जीनकी तिन वरी जदो गुणा करते हैं तो आपने को ले चौट एधी तिन बंद है उस्ता बाद देखो स्ताई यह जड़ा इन्हों अपा तिन बी दी होल क्यूब लिखांगे ठीक है जी इस तो अगे जड़ा मैं तरीक्का दासरिया उन्हों एस टीजी वर्थी हो ठीक है हरे एक स्वाल देविच आपा जड़े क्यूब वाले होंगे इस तरह लिख साग देया मैं जेड़ा फार्मूला हे करवानी होनी है जी मैं A माइनस B दी क्यूब है ता A क्यूब माइनस B क्यूब माइनस 3AB A माइनस B ठीक है मैं इस तरह लखानी होनी होनी है ता आपा भी होने इस से तरह नाल तोड़ांगे माइनस लिख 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 किया है तो एथे एना दोना रखमादी माइनस तो बेटा हीव अपनी आइडेंटिटी बांचुकी है थोड़ा जैनों अपना खोल के लिख साग दियां ओधे वर गवना अनवास्ते ठीक है तहुने इनकी में बन गया देखो इनू अपने ओधे लिए दिसी देखना लिखना नहीं हैगा अधिए रहा लाइन अपना लिखनी नहीं है सिर्फ अपनी संतुष्टी लई तुसी स्वाल करके देखने है पहला इनू स्वाल करके देखो गिनना बन दे जारती ये 12 12 आच शती चोका छेचोका चौवी हसल दो बारा ते दो 14 नाल की की आ रहे है दो वरी एस क ये नू एदे नाल ठीक है ता यहे प्लास दा 108 a b स्केर होगा क्लियर हो गया बटा ये थोड़े दमाग दे विच्छी है तुसी येनू स्वाल करके देख लाए ना वी जो ये बन रहे है उसार दी मल्टिप्लिकेशन नाल बन गया बस एन निक लाइन दा त्यां रखना ए तिन वरी लिख दांगे माइनस थ्री भी ता ए अपनी फैक्टराइजेशन बन गी देखो किनी सोखे तरीके नाल बन गी ठीक है ये तुसी वीडियो भी देख सकते हो चैनल दी प्लेयलिस्ट चे होगी ये दी में बनाई होई है ठीक है बटा नेक्स देखो अग्गे बुख कोण ब्राबर होंदेने इंग्लिस देवी चे बेटा जेवी दो इंटरसेक्टिंग लाइन्स ने ठीक है ता उना दे जेड़े वर्टिकली ओपोसिट एंगल होंदेने वो इक्कोल होंदेने आपा लाइन्स लेलिया ए बी ते सी डी ते ओं इंटरसेक्ट कार रहिया याने ओ ते तो ए जेड़ा दित्ता हुया च लिखांगे अपा गीवण च लिखांगे तो आपनु की दित्ता हुया है दो काट मिया रसेक्टिंग लाइन्स अपका बीच में थोड़े शामने लिखी रहिया ने ओते कटदीयाने आपा सिद्ध की करनें टू प्रूव सिद् आप आप जेड़े एदे एंगल एथे में एंगल नुना नाम देदनिया काउंटिंग वाले जेड़ा एंगल वान एओ एंगल थ्री दे एक वाल है जेड़ा टू आ हो फोर देख वाल है ठीक है एते हून आप आप आइनू करने जी प्रूफ सभूत लिखना हुने दा बहुत सोख्षास वाला बहुत जादे सोख्ष है तुसी की करोंगे तुसी यह दे विच्च लीनियर पेर बनाऊंगे देखो एक ते दो जोड़ देऊं तो जोड़ किनना होंदा 180 क्यों देखो एह दोने जड़े ने एक लाइन ते होंदेने सीडी आपाइक लाइन मननी है एक लाइन देऊ पर एक ते दो बन देने तो जोड़ होगा 180 ते एदा तुसी रीजन की लिखोंगे लीनियर पेर सरल रेखी जोड़ ठीक है ते इसे तरह तुसी दो ते तिन मतलब न आल नाल वाले लेणे ने ए याद रखने एदा वी रीजन एही आउगा उन जड़ा फास्ट वाला है ओनू तुसी नंबर देदो बेटा वन सेकिंड वाले नू नंबर देदो टू एथे लिखांगे फ्रॉम वान एंड टू इक ते दो तू जोदो दोने पासे ने जड़े बच्चे ओहो 180 दे ब्राबर ने ताओ आपस चीवी ब्राबर होनगे अकॉर्डिंग टू यूकलिड दोने चीजह एक तो सीड़े ब्राबर ने ताओन दियां लेफ्ट साइड नावी 180 दे ही ब्राबर होन गया आप ब्राबर ब्राबर लिखती है उन दोन्यों पासे यों कौन दो जड़ा हो कैंसल हो गया सेम सीगे इक्वल सीगे ता इक ते तिन आपने को ले ब्राबर आ गया इक ते तिन की सी सिखर सान्मोक सामने सामने भन दे सी ठीक है एथ्या आपा लिखदांगे वी एसे तरह सिद्ध कर सागदे हाँ इंग्लिष लिखांगे similarly we can prove जड़े दूसरे दो एंगल ने केड़े दो ते चार इसे तरह सी सिद्ध कर सागदे हाँ कौन दो ते कौन चार भराबर ने एंड ते दोसी की लिख देना सिद्ध हो गिया इंग्लिष की लिख दोंगे हैंस प्रूवड क्लियर है इसाम सुख़ाई सीगा इन्हों बस दोक बार देख लियो इंपोर्टेंट है थ्योरम टाइप है है इन्हों जरूर करने यह नहीं हैगा भी थोड़े प्री बोड खत अब नेक्स जड़ा हैंगा वादी फिगर अपनों आप बनाओनी पहनी है इन्हें के हैं एक्स वाइजड जड़ा है ओचौंट डिगरी है त्यक कोन है बीटे ओचौंट डिगरी है और केड़ा हो एक्स वाइड थे जड़ यहाणिकी वाई ते ता एंगल बन्द है फेर उ यह कोई रे है वाई क्यों ओहोँ जड़ वाई पी जड़ वाई पी केड़ा हुन एंगल आवला एंगल है ठीक है तो जड़ी कीरन वाई क्यूं है ओहो इसनों सामध पाजित कर दिया बाय सेक्ट कर दिया तहीं दोन्नों एंगल्स होगे एक्वल इना नुआ अपका एक्स एक लेट कर लेन्या क्योंकि एक्वल ने हुनने दो कौन पता करन्यूं कि है एक ता एक्स वाई क्यों ठीक है केड़ा हो एक्स वाई क्यों ए वाला टोटल एंगल ठीक है एक्स वाई क्यों ते रिफ्लेक्स क्यों वाई पी क्यों वाई पी दा रिफ्लेक्स केड़ा है वेटा आ सारा एंगल क्या हूँ वाई पी दा रिफलेक्स मतलब उस दे पुठे पासे बनन वाला ठीक है हूँ देखो एनना कुछ आपने सामने आ गया है नूँ सॉल्व करना शुरू करो हूँ जड़ी एकस पी है उहो एक लाइन है एक रेख है स्ट्रेट लाइन है ते जो स्ट्रे एकस एकसोओ असि चोव चोंट कटावु हां'd बटा इकसो आसी ले सिर्फ चोंट कटाम खेएं दास चों चार गए छे keeping लिसा चुह चेएं गए 1 ग articulate 216 X आ गया 116 बटे 2, कटाउंगे नू 5 ते गया 10, ते 8 ते गया 16 तो X दा अंसर दो अड़े कोला आ गया 8 बंजा डिगरी ठीक हुन्थोनू केडा केडा कोन केहा सी, जेडा 1 वाला केहा सी केडा सी यहो X, Y, Q ठीक है X, Y क्यों दे विच्छेडी में ग्रीन वाली लाइन बनाई है, ओ X ते चौट दा जोड सीगा, तो X आपका किन्ना कड़े है 8 बंजा, 8 बंजा ते चौट दा जोड है, जोड कर दो इनू, 38 होगे, जी 12, हसल 1, 6, 6 होगे, 12, 102 डिग्री आगया, ठीक है, इकोने पुच्छा सी जेडा में हे परपल वाला कलर लाया है, यानिकी X दा रिफ्लेक्स, Q, Y, P दा रिफ्लेक्स, ता ए हो जुगा बेटा, जोड़ रिफ्लेक्स कड़ना हुंदा है, ता आपका 360 डिग्री चो कड़ना हुंदा है, 360 दे विच्चों आपका 58 बंजा कड़न, बैस ता क्लियर यह वी किन्ना आउगा, ता तो नू कड़ना आके दखा आदन्या, दास चों आठ गए, दो, एथे रहेगे, पांच पांच चों पांच गए, जीरो, 302 डिग्री आंसर आ जुगाएगा, ठीके बेटा, समझ आ गया है तो नू कोश्चन, सौखाई सीगा, हुण आपां लास्ट कोश्चन का दिया, हाँ जीरे लास्ट कोश्चन है, ओदे बनाओने ने आपांच चाड़ ग्राफ ते आयत जित्तर, ठीके, पहले दा आपांच चाड़ ग्राफ बनाओना है, चाड़ ग्राफ बना अंदली, हमें तो नू प्रॉपर एक्स एक्सिस ते लिखनी है, ठीक है, राज नैतिक पार्टी, ते जेड़ी सेकिंड गाल होगी, ओ तुसी हमेशा एदर लिखनी है, ते एहे लिखन है, लिखन तो भीना नंबर नहीं मिलने, फिर थोड़े कोल ग्राफ होगा, ग्राफ दे उपर तो अड़े कोल पॉइंट अड़के तुसी एद्धा लिखलो, A, B, C, D, E, T, F, ठीक है, जी मैं तो नो एथे ताकी बना के दखाऊंगी, हून एदे विच तुसी देखना है, जड़ी लेफ्ट साइड ते लाइन है, उनू की में वंड़न है, ता एदे विच सब्तो छोटा अखर केड़ है, 10, ते तो बड़ना अखर केड़ है, 75, यानि कि अपाँ दास तो लेके 75 तक जाना है, ता एवाड़ी एद्धर या लाइन है, अपाँ की में वंड़ी है, एक मिन मैं तो नो दिखान निया, चलो देखो मैं तो अड़ली है, बना आई लिया, थोड़ा जा, साफ साफ, एजड़ी ह पार्टी उन्हें 75, शिट्टा लित्याने, ठीक है, ता अपाँ स्केल लमांगे बिटे, 75 तक लाइन ड्रॉ करांगे, ते उस दा छाड़ ड्रॉ कर दांगे, ठीक है, स्केल ना, सिद्धिया लाइना, फिर बी जड़ी है गी, उन्हें 55, शिट्टा लित्याने, पंजा और 60 दा सेंटर, ठीक है, उत्थे ताका पाई दा बी वाला छाड़ बना दा है, सी ने जित्याने सेंटी, ता सेंटी बिटा थोड़ी तो चाली दे, चाली पैंती होगा, उस तो दो लाइना उपर तुसी आके सेंटी बना देना है, सी वास्ते, फिर हैगा, उन्हें 39, ती तो ए दिक काट, ग्राफ दे ओपर क्लियर ली दिखेगा थो नुए है, इने बेटा दा सीटा ही लितियाने, ता पहला ही छाड़ बनजे गए था, पहले खाने तक, एनना, फिर है का जी सेंटी दबारे, सेंटी फिर होती ही, तो विचाले पैंती ए दे जिनना, ठीक है, ता हो पात जान दे नतीजन रुपित करन वाला छाड़ ग्राफ बनाओ बनाता जी, की से राजनेतिक पार्टी ने सब्तों जादा सीटा जितियाने, ता सब्तों जादा सीटा की ने जितियाने बेटा ए पार्टी ने, ता इना दे आंसर वी आपा देने ने, ठीक है जी, ए समझ जागया छाड़ ग्राफ बनाके देखियो, नेक्स्ट देखो, इदे विच जड़े वर्ग अंतराल ने, जड़े क्लास इंटर्वल ने, ठीक है, ओहो लगातार है, उना दे विच जड़ा अंतर है, वो ब्राबर नी हैगा, ता इस तरह दे साम दे विच पहलना आपानों ब ठीक है, बेटे देखो, इदे विच जड़े फिगर दे नाली बनालने आपा, हाँ जी, देखो बेटे, एथे आपा इक नमी बना रहे हैं, पहला इदे विच देखलो, इना दा कलास साइज की की है, इना दी, आपा कहांगे कलास इंटर्वल दा वर्ग अंतराल दे विच अ अंतर किन्ना किन्ना, ठीक है, साइज दा मतलब अकार किन्ना किन्ना, उन चार दे विच चो इक कटा मांगे बच्चे किन्ना आगया, तिन, छे चो चार कटा मांगे दो, अठ चो छे कटा मांगे दो, बारा चो अठ कटा मांगे चार, ते बी चो बारा कटा मांगे ता अठ, मतलब देखो class size है जेड़ा हो अलग अलग आया सार्यां दा ओन एस class size दी वर्तों करके आप एना दी जड़ी frequency है जड़ी बारंबारता है उन्हों adjust करांगे यथी आपा लिख दे हुन्ने है अडजस्टिड फ्रीक्वेंसी सही कित्ती बारम बारता ठीक है ता एधा फार्मुला होंदा बेटा फार्मुला तुसी याद रखने जेडा भी एधे विच्चों मिनिमम साइज है मिनिमम क्लास जेडा हैगा अपपाई नू कहांगे इंगलिश देविच्च मिनिममम क्लास साइज फार्मुला लिख रही है बटे देविच्च ओसे क्लास दा क्लास साइज क्लास साइज ओफ गीवन क्लास multiply बाई ओना दी फ्रीक्वेंसी उन एसे फार्मुले नू लाके अपपा इना दी अड़्जस्टिड फ्रीक्वेंसी कड़ांगे सब्तों जड़ा मिनिममम क्लास साइज किन्न है एना क्लास साइज आदे विच्चों सब्तों छोटा केड़ है उँ हैगा बेटा दो ते अपनी जड़ी गे ख्लास ओदा किन्न है तिन multiply किन्ना करांगे उसे दी frequency ता 3 दूनी 6 ता एदा अंसर किन्ना आजेगा बेटा 4 2 दूनी 4 ठीक है उन सेकिंड वाले दा पता कर दिया 2 हैगा minimum class size ओधा अपदा भी class size 2 है multiply by उसे class दी frequency ता एता cancel ही हो गया ते दी एन्यों या जोगी ठीक है clear है next 2 ओधी अपनी भी 2 है multiply 44 ता एदा भी किन्ना आजेगा 44 अगला देखो अपप ऐथे तक कर लिया देखो minimum class size ता 2 ही है पर जेडा तो अड़ी class है ओधा है का 4 multiply by उना दी frequency है गया 16 ता चोकम चोकी 16 ता एदा multiply करके आगया बेटा जी 8 next minimum class size हैगा जी 2 तो अड़ी class दा हैगा 8 ते जेडी frequency है उस class दी ओधा है गया 4 दो दे पहाड दे देखो 8 काट गया 4 ते 4 नाल 4 काट गया 1 ते तेदा अंसर किन्ना जुगा 1 ता हून आपपा जेडा graph बन होना है ओँ एसे information देदा आरते बनाने ठीक है जी इनना समझ आ गया नहीं पता लग गया ता वीडियो नो थोड़ा बैक कर लियो द्वारा समझनों देख लियो एदे नाल दा इदे नाल दा सम्थो नों कोई मिल दा तो उन्हों भी solve करके देख लियो ठीक है उनापा इस दा graph बनाने या हाँ जी देखो और रकम मैं नाल लिख ली जो आपा बना यहां सी एक क्यों किती है ने adjusted frequency क्यों किती है क्योंकि एही दास्दी है बेटा अपा नों के जो आयता आसी बना रहे हैं उना दी उचाई किन्नी होगी ठीक है हुन देखो इक तो चार में ने जेड़ी एक्स एक्स ते लिता है ओ दो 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 डिफ्रेंस लिता है दो चार छे तुसी हूं एक तो चार दखोन आँ ता वेटा एथ दे तुसी एक लेलोंगे मार्क कार लोंगे जीरो और दो दा सैंटर पॉइंट ता इक तो चार्च हुन तुसी एदर ले पास से वाई है एक्स ते भी लिखना सब्सक्राइब क дост our news . सब्सक्राइब जानगे के नियुक्त बाज़ोंके ग्यादध मेरा 사ण शाद भूंझें डाऑट होजानगे इसे डास लंभियाँ हो चांगी है चलो मैं दास-दास दांतर ले लिया और एक तों चार दे विच बेटा है गा चार ता एथे दा सेंस्टर पॉइंट आएगा पंज उस तों एक निची आएगा जी अपने कोले चार ता इस दी आयत ऋक टों चार तक फिर हैगा चार तों 6, 3 है ती था अपने कोले ऑलरेडी है गई एठे 3 दी आयत बनादांग जी आपा चार तों 6 दे वीच फिर 6 तों 8 दे वीच हैगा बच्चे चुताळी 4 तो 5 जादा अध हो गया पंताळी उस तो 1 निच्चे तक ले ओ बस एक निच्चे तक खानना छे तो आठ होगा चुताली आठ तो बारा हैगा बेटा जी आठ आठ की में होएगा दास तो दो खानने निच्चे उन आठ तो बारा तक जाना है अपा एद्धा बन जेगा ठीक है फिर हैगा बारा तो बी तक पूरा लास तक वन नहीं है सिर्फ एक लाइन जड़ी है गी है ओही आओगी क्योंकि होने इत्थे मेरे को स्केल पैंसल एद्धा दी कोई फसिल्टी नहीं है तो एह एद्धा एक खाने ते तुसी बना देना है तो इस तरह यह जड़ा थोड़ा आयत चित्तर बनके त्यार होगा तब सेसगाल नों त्यांच रखना है कि जदों वी अपने को ले लगातार एह नहीं आ रहे है क्लास साइज ब्राबर नहीं आ रहे है ता आप उधी फ्रीक्वेंसी नूं सेट करना है और यह आयता दी जड़ी उचाई है आयता दी उचाई सेट करना हो पता करना वी की होगी फिर आप उसदा आयत चित्तर बनाने ठीके जी आई होप थो नूं यह सारा समझ आ गया हुगा इदी बात वाद प्रैक्टिस करो सिक्स मार्क्स दे कोश्चन और ने ते सिक्स मार्क्स दे जड़े कोश्चन ने ओने विच्छों इक वी न टेक कियर बाई बेटा